तो दोस्तो आज हम आपको चकने के चने की रेसिपी बना कर दिखाएंगे तो दोस्तो हमने चने उबाल लिये हैं तो चने हमने साम को बिगो के रख दिये थे तो भी अच्छे से फूला गए हैं तो हमने कड़ाई में थोड़ा सा तेल डाल कर उसमें प्यास डाल दिये हैं और यह अच्छे से बन रहे हैं यह आ गया दोस्तो थोड़ा जीरा तो अब हमने डाल दिया है टमाटर टमाटर को हम अच्छे से बनने देंगे इसमें और इसमें हमने थोड़ा सा खड़ा मसाला भी एड़ किया है, जैसे कि पत्ते वगेरा वगेरा ये दोस्तो भीगोई वे चने आ गए हैं, कड़ाई में हम डाल रहे हैं तो हम थोड़ा सा चनों को छलाते रहेंगे, ताकि ये जले नहीं ये आगे दोस्तो गरम मसाला, हल्दी, नमक और पीसावा लसन और मिर्ची इसे हम पाने में गोल कर कड़ाई में डाल देंगे तो दोस्तो आप देखिएगा काफे शानदार चकना बनेगा जिसे कि किसी होटल में मिलता हो, आप पहले देखिए पुरा वीडियो दोस्तो तो ये थाले में बनाएवा गोल हमने डाल दिया है तो आप हम चनों को अच्छे से चलाते रहेंगे और थोड़ी दियर अच्छे से बनने देंगे ये हमने ढग दिया है, ढग के थोड़ी दियर बाद हम चेक करेंगे कि कितना बना है तो आप देखी सकते हैं कि दीख तो रहा है अच्छा तो लगबग बन गया है और इसे हमने उतार लिया है तो ये देखे दोस्तो चने की रेशिपी बन कर तयार है ये आगे दोस्तो हरा धन्या तो अब आप देखी सकते हो कि चने की रेशिपी कितनी शांदार बनी है तो दोस्तो आप भी इस तरीके से चने की रेशिपी बना कर खईएगा तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू दोस्तो